हेलो दोस्तों, आज हम लोग divghat samikaran के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जिसको इंग्लिश में Quadratic Equation भी कहा जाता है। Quadratic Equation Equation इसी के बारे में पढ़ना है कि divghat samikaran क्या होता है और इसमें किन चीज़ों के बारे में हमको जानकारी हासिल करनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि divghat samikaran है क्या। divghat samikaran जो होता है वह दो घातों वाली एक समीकरण है। जैसे आप इसे समझेंगे, यहाँ पे द्विघात है तो ये आप समझ गए कि आपने इससे पहले बहुपद के बारे में अध्याय दो में बहुपद के बारे में जानकारी हासिल की थी और हमने उसमें घात और घातांक के बारे में जाना था कि जैसे मान लीजिए घात क्या होता है और घातांक क्या होता है। तो यहाँ पे जो है वह घात को दिखा रहा है, एक घात होता है और दूसरा घातांक होता है। इसको इंग्लिश में हम लोग डिग्री कहते हैं और इसको इंग्लिश में पावर कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि x square two x plus one one जो है यह एक बहुपद है। हमने पढ़ा था कि बहुपद जो होता है वो बहुपद का घात जो होता है, बहुपद का घात, तो इसमें हम देखेंगे कि बहुपद का घात जो है वह सबसे हाईएस्ट पावर अर्थात चर x का पावर दो जो है वह बहुपद का घात है। तो ये बहुपद का घात होता है, जबकि घातांक जो होता है वह हर चर का अलग अलग होता है। जैसे x का घातांक दो हुआ और यहाँ पे x का घातांक एक हुआ, परंतु यह बहुपद हुआ और इस बहुपद का घातांक जो है वह घात जो है वह दो है। तो हम कह सकते हैं इस बहुपद जो है ये बहुपदीय द्विघातीय बहुपद है। तो आप यही जान लें कि द्विघातीय बहुपद में यदि हम बीच में बराबर का साइन लगा दें तो वह द्विघातीय समीकरण बन जाता है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, द्विघातीय बहुपद। तो बहुपद के बारे में जानकारी हासिल की थी, जैसे x square two x plus one जो है एक द्विघातीय बहुपद है और इसी में यदि हम बराबर इक्वल जीरो कर दें तो यह द्विघातीय समीकरण बन जाता है। इसे ही हम द्विघातीय समीकरण कहेंगे, इसी को हम द्विघातीय समीकरण कहेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक मैं बहुपद दे रहा हूँ टू एक्स प्लस वन, ये बहुपद है। बहुपद जो होता है क्या होता है, हमने अध्याय दो में पढ़ा था कि ऐसा कोई बीजीय व्यंजक जिसमें चर का घात जो है वो पूर्ण संख्या हो वो बहुपद कहलाता है। तो ये बहुपद है। अब मान लीजिए इस बहुपद का घात कितना है, घात की जानकारी हासिल करें तो घात बहुपद की घात कहते हैं। बहुपद की डिग्री किसे कहते हैं, जिसमें चर जो है उसका हाईएस्ट पावर जितना होता है वो बहुपद का घातांक कहलाता है। जैसे इसमें x cube plus x square plus two x plus one में एक्स का एक्स का सर्वोच्च घातांक जो है वह तीन है, तो हम कह सकते हैं जी इस बहुपद का घात कितना है, तो बहुपद का घात जो है वह तीन है। इसीलिए यह जो बहुपद है वो क्या है, त्रिघातीय बहुपद है। ये कौन सा बहुपद है, त्रिघातीय बहुपद है, परंतु हमें पढ़ना है द्विघातीय बहुपद। अर्थात द्विघातीय बहुपद जो होगा वह कुछ इस टाइप का होगा, A x square B x plus C बराबर जीरो। तो ये जो है, और यहाँ पे a not equal to zero, यहाँ पर जो एक्स का गुणांक ए है वो जीरो के बराबर नहीं होगा, और ए बी सी जो क्या है एक वास्तविक संख्या है, है ये इसका स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया, वास्तविक संख्याएं हैं। तो ये जो है द्विघातीय बहुपद जो होता है, जीरो लगाने के बाद वह द्विघातीय समीकरण बन जाता है। तो हमने यहाँ पे ये जानने का प्रयास किया कि द्विघातीय समीकरण क्या होता है। तो किसी एक चर में उसका हाईएस्ट पावर जो दो होगा तो हम इसे कह सकते हैं कि यह द्विघातीय समीकरण है। अब इसमें पढ़ना क्या है, अब हमें जानना है, मान लीजिए ये जो है इसका स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया A x square plus B x plus C. बस हम यहाँ पे यहाँ पे जो आप देख रहे होंगे इसके बगल में ए माना जाता है, इस चर एक्स के बगल में बी माना जाता है और इसको सी माना जाता है। तो बस उसी को मैंने सजा दिया बराबर जीरो। स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया कि द्विघातीय समीकरण का स्टैंडर्ड फॉर्म जो होता है वह A x square plus B x plus C equal to zero होता है, जहां ए जो होगा वह जीरो के बराबर नहीं होगा और ए बी सी वास्तविक संख्या होती है। तो ये द्विघातीय समीकरण इस टाइप का होगा। और हमें इसमें पूछा क्या जाएगा, तो हमें इसमें यह पूछा जाएगा कि द्विघातीय समीकरण को पहचानिए। पहला तो पढ़ना होगा कि द्विघातीय समीकरण को पहचानना है। द्विघातीय समीकरण कौन है, मैंने आपको बता दिया, पहचानने का तरीका बताया कि द्विघातीय बहुपद में यदि जीरो लगा देते हैं तो द्विघातीय समीकरण बन जाता है। तो पहचान इसका क्लियर हो गया। दूसरा क्या है, तो दूसरा आपसे पूछा जाएगा पूछा जाएगा कि द्विघातीय समीकरण का हल हल क्या है। द्विघातीय समीकरण का हल, पहला पहचान जरूरी है, दूसरा द्विघातीय समीकरण का हल निकालना है। द्विघातीय समीकरण का हल जो है, हम पहले से भी द्विघातीय बहुपद में भी हमने शून्यक निकाला था। जैसे मैं बता दूं, जैसे ये द्विघातीय बहुपद है तो हमें इसका शून्यक जो निकालना होता था तो इसको इसको हम समीकरण बना देते थे, अर्थात इसको जीरो के बराबर कर देते थे, यहाँ पे इसका गुणनखंड विधि से मान निकाल लेते थे। तो यहाँ पर जो x का दो वैल्यू आता था, जितनी घात होता है उतनी उसका शून्यक आता था। जैसे द्विघातीय बहुपद है, द्विघातीय समीकरण है, तो इसका शून्यक जो दो आएगा वही शून्यक जो होता है वह उसका हल होता है। तो द्विघातीय समीकरण का हल हमें यहाँ पे स्पेशली सीखना है। तो द्विघातीय समीकरण का हल जो होगा वह दो आएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुपद का घात आ घात जो होता है वह दो होता है, तो दो निकलेगा। जैसे शून्यक में हम निकाल चुके हैं। तो द्विघातीय समीकरण का हल जो है वह दो विधियों से निकाला जाता है।
यही विधि हमें इस समीकरण में जाना है। ये द्विघातीय समीकरण अध्याय फोर में हमें इन्हीं चीज़ों को पढ़ना है। सबसे पहला तो द्विघातीय समीकरण पहचानने के लिए बताया जाएगा, आप इजीली पहचान सकते हैं कि किसी भी समीकरण का यदि हाईएस्ट पावर दो है और जीरो के बराबर है तो हम उसे कह सकते हैं कि यह द्विघातीय समीकरण है। और दूसरा जो है द्विघातीय समीकरण का हल की बात करेगा तो द्विघातीय समीकरण का हल हम दो विधियों से निकाल सकते हैं। जो पहला जो है वह गुणनखंड विधि है, गुणनखंड विधि है, और हमने इसको अध्याय दो में हल्का फुल्का सीखा हुआ है, आप फिर आज सीखेंगे। और दूसरा जो है वह पूर्ण वर्ग बनाने की विधि, पूर्ण वर्ग बनाने की विधि, पूर्ण वर्ग बनाने की, पूर्ण वर्ग बनाने की विधि, पूर्ण वर्ग बनाने की विधि एक और है, एक है आपको द्विघात सूत्र, एक द्विघात सूत्र भी होता है, द्विघातीय सूत्र, द्विघातीय सूत्र विधि। ये तीन विधि जो है, इस तीन विधियों के द्वारा हम किसी भी द्विघातीय समीकरण का हल जो है निकाल सकते हैं। तो यही हमें तीन चीज़ों के बारे में आज की क्लास में पढ़नी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कि ये द्विघातीय समीकरण का पहचानना, तो आप सीख चुके कि द्विघातीय समीकरण कौन होता है, आप इसे पहचान लेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा स्थान रह जाता है कि गुणनखंड विधि जो होता है, ये द्विघातीय समीकरण को हल करने की गुणनखंड विधि क्या है। तो सबसे पहले हम इसी को बनाने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम एक जो है गुणनखंड विधि को बनाने का प्रयास करते हैं। तो चलिए गुणनखंड विधि देखते हैं। पहला जो है वह गुणनखंड विधि है और गुणनखंड विधि से हम एक प्रश्न को हल करेंगे। गुणनखंड विधि से एक प्रश्न को हल करेंगे। तो गुणनखंड विधि द्वारा हल किया कैसे जाता है, तो यहाँ पे जो होता है ये पे बीच वाला फैक्टर को दो, यहाँ पे जो समीकरण आप देख रहे हैं ये ज्यामितीय बहुपद जो है, बहुपद जो है ये बीजगणितीय व्यंजक जो है, व्यंजक के रूप में जो आप इसे देख रहे हैं बहुपद को, इसको ऐसे दो गुणनखंडों में तोड़ दिए और उसको यदि जीरो के बराबर कर दे तो उसका हम इजीली दो मान निकाल सकते हैं। इसी को गुणनखंड विधि कहते हैं। तो चलिए हम कहते देखते हैं कि कैसे इसको करते हैं। यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे बराबर है, तो आप या लिखते हैं, ठीक है, या लिखते हैं या वो तीर का निशान देते हैं। तो चलिए हम इसको बनाते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट स्टेप यहाँ पे जो बनाने का है, यहाँ पे तोड़ा कैसे जाता है ये समझना बड़ा बारीकी है। अगर आप इसे समझ लें तो ये बनाना बड़ा ही आसान हो जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे इस स्टैंडर्ड फॉर्म की याद रखेंगे, मैंने आपको बताया था जैसे समीकरण जो है यहाँ पे ए होता है, एक्स के गुना में ए होता है, और यहाँ पर यहाँ पे दूसरा चर के गुना में बी होता है, और ये पूरा जो होता है वो सी होता है। तो ये तुलना करते हुए आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे ए और सी का जो है उसको गुना करना होता है। यहाँ पे ए क्या है तो एक्स के गुना में एक है और यहाँ पर सी में माइनस दस है। तो आप एक को और माइनस दस को गुना करेंगे तो क्या होगा, माइनस दस होगा। गुणा करने पे आपको माइनस दस आना चाहिए और जोड़ घटाव करने पे ये बीच वाला आपको आना चाहिए minus three x, minus three आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या कैसे तोड़ेंगे कि वह माइनस थ्री आ जाए, तो ये दो चीज़ आपको सोचना है। जैसे आप गुना में कर रहे हैं तो बहुत ईजिली है भाई, दस को आप फैक्टराइजेशन कर लेंगे, अभाज्य गुणनखंड विधि करेंगे तो दस का अभाज्य गुणनखंड विधि करेंगे तो कैसे करेंगे कि दस को तोड़ेंगे तो दो पचे दस, दो और पाँच आ रहा है, तो क्या हम इसको दो पाँच के बदले में माइनस थ्री लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं। यदि हम यदि हम पाँच में से दो घटाएं, यहाँ पे माइनस पाँच दे दे, जैसे यहाँ पर माइनस पाँच दे दे और यहाँ पर प्लस टू दे दे, तो ये इजीली जो है वो हमारे समीकरण को सेटिस्फाइड कर लेगा, माइनस दस के बराबर हो जाएगा, ये जो है माइनस दस के बराबर हो जाएगा। तो हम इस मान को यहाँ पे पुट करेंगे। अब आप ये ए और सी को गुना करेंगे, गुना करेंगे, इसका फैक्टराइजेशन करने के बाद आप कोई दो ऐसी संख्या सोचेंगे जो बीच वाला को सेटिस्फाइड करता है, अर्थात माइनस थ्री आ जाए। तो माइनस पाँच प्लस प्लस टू जो होता है यह माइनस थ्री के बराबर होता है। ये बात हम जान लिए। तो अब क्या करना है, ए और ए उतार देना है आपको, जैसे एक्स एक्स स्क्वायर और यहाँ पे दस उतार देंगे। इसका फैक्टराइजेशन आप माइनस थ्री के बराबर क्या लिख सकते हैं, तो माइनस फाइव एक्स एक्स लिखेंगे, चूँकि ये दो के बदले आपको ये लिख रहे हैं, और यहाँ पर टू एक्स। अब देखेंगे क्या फर्क पड़ता है समीकरण में। एक्स स्क्वायर के बदले में एक्स स्क्वायर लिख दिए, माइनस दस के बदले में इसको छेड़छाड़ नहीं करना था, इसी को तोड़ना था। यहाँ पे माइनस थ्री एक्स है, तो क्या बताइए कि माइनस पाँच एक्स और प्लस टू एक्स को जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, माइनस थ्री एक्स होगा कि नहीं होगा। एक जोड़ और एक घटाव होता है तो घटाव की क्रिया होता है, पाँच में से दो गया तीन एक्स और माइनस साइन है तो माइनस होगा, तो माइनस थ्री एक्स जो आता है आ जाता है और इस समीकरण पर कोई प्रभाव भी नहीं पड़ा। तो हम तीन को जो है वो चार के रूप में फैक्टराइजेशन करके लिख दिए। अभी चार को अलग अलग हम दो दो का कॉमन देंगे, इन दोनों में क्या करेंगे, कॉमन निकालेंगे और हमारा आंसर तैयार हो जाएगा। देखिए मैं कैसे इसको बना रहा हूँ, इसे तोड़ना अगर आप समझ गए तो फिर आप आगे जाएंगे। अब क्या करेंगे, कॉमन लेंगे। इन दोनों में आप देख रहे हैं कि x कॉमन है तो x निकाल लेते हैं दोनों में। X कॉमन का मतलब होता है कि आप दोनों में आप x से भाग देंगे। कॉमन का मतलब होता है जो दोनों में हो उसको बाहर निकाल लीजिए। अब यहाँ पे जो बाहर निकलेगा ये दोनों से भागा करेगा, मतलब एक्स स्क्वायर को एक्स से भाग दीजिए तो क्या बचेगा, एक्स बचेगा, या फिर एक्स स्क्वायर में से एक एक्स निकल जाएगा तो एक्स बचेगा, बीच में माइनस है तो माइनस दे देंगे। अब ये फाइव एक्स में से आपको एक्स निकाल देना है तो क्या बचेगा, फाइव, या उसी को आप ऐसे सोच सकते हैं कि फाइव एक्स को आप एक्स से भाग दे रहे हैं तो पाँच बचेगा। किसी भी तरह आप सोचिए ये आना चाहिए कॉमन। फिर अब यहाँ पे भी ये दोनों का कॉमन हो गया। अब इसमें भी देखते हैं क्या क्या चीज़ें हम बाहर निकाल सकते हैं। तो एक तो प्लस निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक्स माइनस पाँच है तो ध्यान रखना है यहाँ पर भी एक्स माइनस पाँच आना चाहिए, तभी हमारा कॉमन पूरा होगा और हमारा गुणनखंड जो है निकलेगा। तो यहाँ पे हाँ देख रहे हैं एक्स माइनस पाँच होगा कब, जब हम प्लस टू निकाल दें।
प्लस टू जब यहाँ पे कॉमन निकालते हैं, प्लस टू निकालेंगे तो यहाँ पर प्लस तो बचेगा ही और यहाँ पे एक एक्स बचेगा। टू एक्स में से दो निकाल दिए कॉमन तो क्या बचेगा, एक्स ही बचेगा। यहाँ पे बीच में माइनस है, माइनस है, देखिए आप यहाँ पे माइनस तक आ गया, ये दोनों आना चाहिए। फिर यहाँ से दस में से दो निकाल लेना है, मतलब दस जो है वो ऐसे लिखा हुआ है दो गुना पाँच, तो आप इसमें से दो निकाल सकते हैं इजीली। जब दो निकालेंगे तो क्या बचेगा, पाँच बचेगा। या आप दस में से दो निकालने का मतलब भागा होता है, जिसको निकाला जाता है आप समझिएगा कि वो भागे दे रहा है। तो दस में से दो निकालना है तो दो से भागा देंगे, क्या बचा पाँच, इस पाँच को आप यहाँ पे लिख दिए। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि दोनों में पाँच जो है कॉमन आ रहा है, एक्स माइनस पाँच, तो इसका मतलब है कि आप समीकरण में सही जा रहे हैं। इसके बाद आप क्या करेंगे, फिर कॉमन निकालेंगे। अब इन तीनों में कॉमन निकालेंगे, इन तीनों में जो देख रहे हैं एक्स माइनस पाँच इसमें भी है, इसमें भी है, तो ये दोनों में एक्स माइनस पाँच कॉमन है। अब एक्स माइनस पाँच कॉमन लेंगे तो यहाँ से एक्स माइनस पाँच को भागा दे देंगे तो एक्स बचेगा, या इसमें से एक्स माइनस पाँच निकल गया तो एक्स से ना बचा, और इधर से भी एक्स माइनस पाँच निकल गया तो प्लस टू बचा। अभी दोनों को बराबर जीरो के बराबर कर देंगे। अब देखिए यही तो है, अब इसको पहले जीरो के बराबर कर देंगे, फिर इसको भी जीरो के बराबर कर देंगे, इससे x का मान निकल जाएगा और इससे भी x का मान निकल जाएगा। यही जो होगा वह हमारे इस समीकरण का मूल होगा या शून्यक होगा। हालांकि इस समीकरण में हम इसे मूल कहेंगे, चूँकि यहाँ पे मूल कहा जा रहा है कि आप इस समीकरण का मूल ज्ञात करेंगे तो आपको वही करना है, अर्थात आप शून्यक ही निकाल रहे हैं, शून्यक और मूल एक ही चीज़ है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्स माइनस पाँच को एक बार जीरो के बराबर कर देंगे और एक बार एक्स प्लस टू को जीरो के बराबर कर देंगे, एक बार इसको जीरो के फिर इसको जीरो के बराबर में कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो है तो एक्स को अकेला करेंगे तब तो मूल निकलेगा हमारा, तो माइनस पाँच को उधर भेज देंगे, पाँच हो गया। आपको पता होना चाहिए कि माइनस पाँच जो होता है समीकरण में जब उधर जाएगा उस बगल तो प्लस पाँच हो जाएगा। फिर उसी तरह आप या दे के इसको निकालेंगे तो एक्स को अकेला करेंगे तो यहाँ पे प्लस टू है, उधर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। तो इस प्रकार हमें x के दो मूल प्राप्त हो गए, एक का क्या नाम है पाँच आया है और दूसरे का और दूसरा जो है वो माइनस टू आया है। तो ये हमारा जो है ये गुणनखंड विधि से हमने x के मूल को ज्ञात किया। इसी प्रकार हम इसी समीकरण को अगर चाहें तो हम इसे इस पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से बना सकते हैं, फिर हम इसे द्विघातीय सूत्र विधि से भी बनाएंगे और वहीं सेम आंसर जो होगा वो आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब इसके बाद हम इसी को, इसी प्रश्न को पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से हल करेंगे, फिर हम द्विघातीय सूत्र विधि से हल करेंगे। हम देखेंगे कि जब ये तीनों विधियां हम सीख लिए तो समझिए कि पूरा चैप्टर जो है वो आपके कब्जे में आ चुका है, आप इजीली अब बना सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम दूसरी विधि को भी सीख लेते हैं।